और सीधे आपको ले चलते हैं वाराणसी, जहां कार्यकर्ता सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे हुए हैं और डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya इस सम्मेलन को संबोधित कर रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी देश की, दुनिया की और उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी पार्टी बनकर के खड़ी हुई है। मैं आप सबका आह्वान करना चाहता हूं, 2022 का चुनाव यह ऐतिहासिक चुनाव है। ये कोई केवल 5 साल लोगों की सुरक्षा के लिए, लोगों के विकास के लिए, लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए नहीं, बल्कि ध्यान रखना ये आने वाले 5 साल के अंदर 5 पीढ़ियों की सुरक्षा का सवाल है। अगर Samajwadi Party और उनके जैसे जो राजनीतिक दल जो भाजपा के विरोध में लड़ रहे हैं, अगर वह उत्तर प्रदेश के 24 करोड़ लोगों की सुरक्षा के लिए खतरा है, तो भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के 24 करोड़ लोगों की सुरक्षा की गारंटी है, 24 करोड़ लोगों के सुरक्षा का कवच है। इसलिए मैं आप सब लोगों को निवेदन करना चाहूंगा, 2022 के चुनाव में आपको 2019 से भी ज्यादा मेहनत करनी है। समाप्त करना है कि नहीं समाप्त करना है इन लोगों को? और लोकतंत्र में समाप्त करने के लिए ताकत क्या होती है? वोट की ताकत होती है। और वोट आपका हर घर में रखा हुआ है। जिनके पास आप नहीं जा रहे तो वो आपके पास अगर आ जा रहे हैं, तो मैं आप सबसे ही अपील करता हूं, जिनके पास आपको जाना चाहिए, कई बार संकोच में आप नहीं जाते थे, कई ऐसे काम हुए जिसका माननीय प्रधानमंत्री जी की उपस्थिति में मैं कोई लंबा भाषण दूं यह मर्यादित नहीं है, लेकिन मैं आप सब लोगों को कहना चाहता हूं, आज कोई भी घर, कोई भी जाति, कोई भी बिरादरी, कोई भी समुदाय भाजपा के विरुद्ध नहीं है और वह सब भाजपा के साथ आना चाहते हैं। 2014 से पहले यही सपा बसपा के कांग्रेस के लोग एक दीवार खड़ी किए थे और उस दीवार में लिख दिए थे कि जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जो अनुसूचित वर्ग के लोग हैं, वह भारतीय जनता पार्टी में ना जाएं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी तो केवल अगड़ों की पार्टी है। लेकिन जब माननीय प्रधानमंत्री जी एक गरीब मां बाप के बेटे के रूप में भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री पद के प्रत्याशी के रूप में देश के सामने, प्रदेश के सामने आए, तो पिछड़ों को लगा कि हमारा कोई अपना सुख दुख को समझने वाला आया है। सबने बिना भेदभाव के जब भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दिया और भारतीय जनता पार्टी से रिश्ता जोड़ा, तो रिश्ता जोड़ने के बाद लोगों को लगा कि सही मायने में हमारी पार्टी तो भारतीय जनता पार्टी है। पिछड़ों को, दलितों को भाजपा के नाम से डराने वालों की दुकान अब पिछड़ों और दलितों में नहीं गल पा रही है, आज दाल नहीं गल पा रही है। अब वो मुसलमानों की एक दीवार खड़ी किए हैं कि मुसलमानों, भाजपा तो हिंदुओं की पार्टी है, आपका भला नहीं करती। बताइए, प्रधानमंत्री आवास योजना का आवास, प्रधानमंत्री सौभाग्य योजना की बिजली, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का गैस का कनेक्शन, आयुष्मान भारत के इलाज का कार्ड, अभी हर घर नल से जल पहुंचाने की योजना, हर घर।
चुनाव पांचवें चरण का समाप्त हो रहा है। अब आप ही के बीच में रह करके अलग से सबसे मिलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय। श्री राम। हर हर महादेव। माननीय प्रधानमंत्री जी को मैं सादर आमंत्रित करता हूं, आप उद्बोधन देने की कृपा करें।
हर हर महादेव, हर हर महादेव, नमः पार्वती पतये। आप सब काशीवासी लोगन के प्रणाम हो। ई बनारस पर हमें नाज हो। बनारसी लोगन के मेहनत और लगन पर भरोसा हो। जैसे आप 14 में पराक्रम देखौला, 17 और 19 में साथ देला, वैसे ही ई 22 भी फतह करवा।